मुझे गाइज राद बिल्कुल भी उमीद नी थी के भाई मेरे को यहाँ पर नीद आईगी लेकिन गाइज मेरे को राद को भाई यहाँ पर बहुत अच्छी नीद आई और गाइज राद को मैं सिंचन चौप हम तीनों की तीनों गाइज यहाँ छट पर सोई थे और यह है घर मेरे दोस्त का राद गाइज यह काफी बड़ी प्रावल्म होगी थी हमारे घर में इसलिए गाइज मेरे को सिंचन चौप को गाइज एमरजनसी में मेरे दोस्त के घर पर आना पड़ा और यहाँ पर आ करके सोना पड़ा अरे लेकिन फेंगल भी को यहाँ पर खुली ठीक है अब तू जा सकता है फ्रेंकली इंसल सिंचे इंसल आजया फटाउट से हमको भाई जाना होगा और जाकर के सिंचेन उस गाड़ी को एक बर देखकर के आना होगा वो घर से भाई अभी भाण निकली या फिन नहीं निकली गैज मैं आपको बदाता हूँ राद भाई मसद करके बाते करेते और अचानक से घाई अपने घर में भाई यह गाड़ी एंटरी मारती है और एंटरी मारने के बाद जो मैंने उसके अंडर देखना का रखकार ड्रीवर को व् 걸की खाली ने को बला भाई निकली निकली लाल धुय निकली भी दुए था के बाद तो गायज हमने डिसाइड कर लिया भाई हम अपने गर में बिल्कुल रुकने नहीं वाले इले गायज यहाँ पर आकर गायज हम सोई थे तुम्हें क्या लगता है फ्रिंगल भी होगी क्या मुझे सिंचेन लगता नहीं क्योंकि सिंचेन जो भूत बगेर होते हैं वो रात में भाई दुवार आ जाते हैं लाइट्स गो सिंचेन पहुच चुके हैं भाई अपनी गली के अंदर हो और गैस गली के अंदर आने के बाद ना भाई मेरी हाट बीट तो ती जोगी ओ यह तो मेरा पड़ासी इससे पूछना पड़ेगा अखिरका रात को भाई घर मे इसलिए मैं तो रात को सो भी नई पाया और फ्रेंगल भाई यह बुल ला है भाई रात को कई हमारी घर में चिलना रहा तो वो भी सिंचेन यह वता रहा है चार बजे हम तो ठीक सिंचेन रात के दो बजे भाई अपनी घर से निकल गए थे वहाँ पर सोने के लिए रिज का पहले गैज मैं आपको बताता हूं बैटें गांपर ते हम तीनों के तीनों गैज जस्ट इस लोकेशन पे बैटे यहां पर यहां पर हम बैठे हुए और अचानक से गैज उपड़ से भाई गाड़ी जंप करके आती है सुमी पूल में और सुमी पूल के अंदर से निकल के गै घर में गाड़ी आके सकती है हां सिंचैन बोल तो ठीक रहे वह गाड़ी का साइस गैज काफी बढ़ा था और वह घर में तो बिल्कुल आई नहीं सकते क्यों हमारे घर के गेट है वह काफी ज्यादा चोटे हैं और चेंज करने के बाद गैज मैं जा रहों डारेक्ट पुल यह तो गैज वह गाड़ी है जो गैज रात को जश्ट अपने घर के अंदर आई ती और बाबरे भाई साब इसकी एक पर लुक चेकर ना यह तो यह तो यह तो बिल्कुल भी अंदर आने सकते क्यों है और यह गाड़ी काफी बढ़ी है तो इस रूम के अंदर सिंचैन जल्दी से और जाकर के घाज हमको एक बाबा को बुला करके राना होगा ताकि घर से भाई बाबा इस गाड़ी को बार निकाल जके वनना तो सिंचैन मुझे लगता है यह गाड़ी ना अपने घर पर कप जा कर लेगी और तेर को मेरे को सिंचैन को भाई इस गर से हमीज़ा हम इसा के लिए भाई निकाल देगी यार मैं बिल्कुल नहीं चाता गैस मेरे होते भाई मेरे घर पर यह हॉंटेड कार कप जा कर ले तो लैट्स गो भाई अभी क्या भी फटाओट से मैं निकलता हूँ और जाकर के गैस हम बुला करके लाता है भाई बाबा को अब गैस हम घर पर तो यार मैं बिल्कुल भी अकेले रहने नहीं वाला है इसलिए तुम्हारे साथी चलने में फाइदा रहएगा चले फ्रेंगल भाई बहगा हो गाड़ी को और गाई जो अब तो मेरा मन कर रहा है कि रात को भाई अपने साथ में अपने बड़ा सी वगयरों को सुला नकले वाबा यार कुसना कूस तो सिंचैन अपनी हैल्फ करेंगे चल सिंचैन च спокойskin वृपा सब करा निरे को मनें वस बासा मिरेको ऐसा ऐसा सोरा है जैसे बासा कोई ना कोई तो समेरिक आजरा अई ओ ननिकल लौन औरस निसंट्ट पलॉए बाट has लौट कर भी नि creation में यूइघा drift from मैंने तो अपने दोस्तों को बोला था कि ये वाली बाइक मैं खरीद करके रहूंगा चाहे जिंदकी में कुछ हो जाए और आज मैंने ये उड़ने वाली भाइक खरीद दिली फाइनली चल करके फ्रैंकलीन को दिखा करके आता हूँ और बागी दोस्तों को तो मैंने सुबाई जाकर के दिखा दिया सिरी फ्रैंकलीन रह रहा है फ्रैंकलीन के पाथ जाता हूँ और अपनी बाइक दिखा गे राता हूँ ये बहुत ज़्यादा यूनीक बाइक है और इसके अंदर एक बहुत बड़ी फैसिलिटीज है मैं आपको दिखाता हूँ इसके अंदर से गन निकलती है फायर करती है मेरी बाइक अगर कोई भी सामना आया उड़ा दूँगा उसको अब तो मेरे को बाइक फ्रैंकलीन के घर में खड़ी करने की कोई जरोती नहीं है अंदर ले जाता हो अरे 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 अभी मैं सही से उड़ानी पाता है इसको लेक इसे चड़ाया मेरे को तो कुछ समझ जा रहा फ्रैंकलीन तुका है फ्रैंकलीन लगता है घर में नहीं है लेकिन यह गाड़ी के अपर भूट की मुंडी ओ भागो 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 और एक सेगेंड यह क्या हुआ औरे बाबरे मैं खड़ा खड़ा कैसे गिर गया मुझे कु अरे फ्रैंगल ब्या यह बाबा तो मेरे को सच में पाखंडी लग रहा है यह फ्रैंगल जो भी तुमसे बाते करें इसकी बात पर बिल्कुल भी विश्वास मत करना औरे सिंचन चुपो जा बाबा भाई तेरी बाते सुन रहे हैं वो भी कपसे और यह कुछ बोल भी नहीं यह स्रिफ और स्रिफ यह जहां भी जाते हैं अपनी गड़ी सी जाते हैं बेड़ा बहुत देर होगी तुम दोनों की बक्वास सुनते सुनते मुझे यहीं उतार दो मैं ड्राइवर को बुलाओंगा वो मुझे मेरे अड़े तक छोड़ जाएगा तो कभी तुम मुझे पा का यकीन है जाए उस गाड़ी के अंदर भू-भू-थो भाई हलो हैं जाए तुम अबद आपके बच्चेन बाबा को लें अंदर आना भाई यहां कूनि रे आप यह चीच दिया तो मैंने सोचा अब यह अकेला है कि अन्दर चलेग तो मैंने इसके खीच दिए देख रहें यहां निता फ्रेंकिल भाई यह देखना बाबाजी की गाल पर चांटे लगांगा अरे बाबा यह क्या हो गया तुमारे घर में देखना पड़ेगा मुझे और वेट यहां पर गया यह क्या चीज़ है यह तो कुछ यूनिक चीज़ लग रहे है और यह बाइक है और यह हांटे बाइक भाई हमारे घर में कोई बाइक भी लेकर क्या है अरे इस बाइक को मत टच करो इस बाइक को मत टच करो इससे उतरो फटावर से जब तक मैं इस घर को पूरा चेक नहीं कर लेता है जब तक तुम इस घर की किसी भी चीज़ को टच नहीं करोगे यह घर पूरा पूरे घर को मैं पवित्र कर दूँगा अभी तुमको काली घाटी जाना पड़ेगा और काली घाटी जाकर के वहां से तुमको लकडियां लेकर क्याने होगी वहां की लकडियां बहुत ज़्यादा इंपोर्टेंट है एक किरिया करने के लिए तो तुम फटावट से जाओ और लकडियां लेकर आओ बेसक छोटा सा एक पीस लेकर आना लेकिन लेकर जरूर आना आरे हाँ बाबा जी लेकर आता है तब तक आप क्या करोगे तब तक मैं पूरी कोसिस करता हूँ जानने की आखिरकार ये गाड़ी मैं कैसे आई और इस गाड़ी के पीछे राज का है तुम जल्दी लेकर आओ उससे मैं तुम्हारे घर को पवित्र कर दूँगा ताकि इस घर में आगे से कुछ भी कभी प्राब्लम ना हो जाओ तुम फटावट से रे फेंगल बोल ला हूँ ये बाबा की बात मत सुनों प अपने घर ले करके जाओंगा चाहे कुछ हो जाए इस बच्चे को बोल दूगा के इस बाइक में भी भूता है हाँ ये सहीर है और इसको लेकर चले जाओगा कुछ फायदा तो करूं अपना बाबार पाकंडी वाकंडी मत बोल सिंचे तुझे पता निये भाई अपने घर म मेरको तो बहुत डल लग रहा है मुझे लग रहा है सिंचे अपना गरना बहुत ज़्यादा खत्रे में जल्दी से जल्दी बस गैस ये बाबा ना इस गाड़ी को यहां से बगा दे और तो और गैस आप लोगों ने गाड़ी का नया रूप नहीं देखा भाई गाड़ी के प्रफीन अच्छार को कोई कंट्रोल कर रहें मेरा मतलब के कोई पका इसके अंदर आत्मा फगर होगी एक बाबा जी ये तो सही बोल रहा है रात होगई तो शेंचें बाबा भी घर से भाग जाएगा वैसे भाइस बाबा मेरे को थोड़ा बहुत डर्पोग लग रहा एक तो भाइ बाबा को गाड़ी चलाने नहीं आती उपपर से गैस पता नी इस बाबा के पास इतनी महंकी गाड़ी कहाँ से आगी आखिर गार सिंचेन बाबा बनके इतना सारा पैसा कोई कैसे कमा सकता है भाई और यह इनके पास और क्या व्रेंगिल बेखाता रहा और इनके पास देख रहे हो और डिए और अट्स गो सिंचेन भाई फाइनली आरे हम अपनी लोकिष में पहुंचनी वाले और यह चेकर को गयाई पॉंच गई पाई अपनी लोकिष में लेकिन सिंचेन मेरे यह समझ दो आब लिए यहां पर यह बोल रहा हूं गाई लगडिय करेंगे क्या और यहां पर कोई है क्या और यहां पर कुछ मिले ना उसका फ्रेंगल पर गाड़ी में साथ रख करके लेके जाएंगे यहां पर तो गैस बतानी वाई कि ऐसा बना रखा है देखना गैस सोफिव अगेरा लगा रखेंगे और साधे साथ में सीट होती है वो भी भाई यहां पर लगा रखेंगे और सामने की तरफ गैस इस्टेज भी बना रखा है इन लोगों ने चलो गैस यहां पर रुखना ना भाई ज्यादा ठीक नहीं लग रहा क्यों ही गैस यह इरिया पूरा का पूरा मेरे को माफिय टाइप लग रहा है तो ल के चलते हैं यहां और सीट को बाई की ठीक है चलो भाई बिना किसी दिरी के गैस निकलते हैं अपने घर की तरफ अब आएगा ना गाइस असली मज़ा कम से कम हम को भाई कुछ बढ़ी चीस तो मिली अब गैस में तो काफी एकसाइटे नहीं घर पहुंचने के लिए बस जल को बाइक मिलगी फिरी के अंदर वैसे गाइस देखा जाए तो यहां पर जादा यार भी इड़ भाण नहीं है ना तो गैज यहां पर मिरको लोग दिख रहे है और नाए गैज यहां पर जादा गाड़िया चली या फिर गैज ऐसा हो सकता है यहां पर इतिते बारिस हो रही ह कैसे होंगे पता नहीं सिंचेन कैसी रहते होंगे और यहां पर पता नहीं कितने जादा बूद वगरा भी होंगे लगता है सिंचेन भाई अपने एरिये में भी काफी तगड़ी बारिस होई है लेकिन सिंचेन हमारे यहां पर पहुंसते ही सिंचेन बारिस बंद होगी है द फाइनली वाई अपनी गली के निरतम पहुंच चुका है और बाब रहे बड़ी गाड़ी हो गया चोटा सा गली-गली में आते यार एक्सिडेंट हो गया लेकिन अपनी गाड़ी को कोई फरकी नहीं पड़ा जो हुआ उसकी गाड़ी में हो अरे फेंगल बैस सबसे पहले जा हाँ सिंचैन अपनी बाइक है चलाते रहे हो चलो गाइस उतारते बाइक को और इस लकड़ी को वेड भाई बाइक का है सिंचैन अरि गिरा आधी अरि इवरेंगल मैंने जान बूछ के थूड़ना गिरा ही सिंचैन मैंने तेर को बोला था भाई साही से बांदी हो लेकिन बाबा बात अब काम कर रहा है मानदरी से ओ हेलो बाबा जी मैं लेकर के आगे भाई आपने जो मुझसे मंगए था सच मैं लेकर के आगे न और मैं इस गाड़ी के बारे में सब कुछ जान चुका हूँ अभी बस तुम देखते रहे ना खड़े खड़े इसके अंदर से निका करने यह भूत को भगन है और भाई साब आप से बात करने है कुछ भी करो बस जल्दी से जल्दी भाई इस गाड़ी को मेरे घर से निकालो ठीक है तैंसन मतलो बस वो लकडी चाहिए मेरे को लकडी लेकर आये ना हाँ लकडी लेकर रुको भाई में नीचे लेकर क्या तो अ अब बस तुम देखते जाओ इसके अंदर जो भी है उसका चेहरा भी हमको देखने को मिलेगा अरे क्या सच बोल्यों क्या हूँ धकन खुला सिंचेन अब हमने खुद देखा इसका धकन खुला ओ भाई साफ सिंचेन कोई तो है अरे देखो फिर इसका गेट खुल गया यह जल्दी कुछ कर इस गाड़ी का वरना वास अब यह बूद बास अब हम सब को निकल जाएगा ओ बास अब जल्दी से पोटी कर देता हूँ तो यह लोग लगता है मुझको निकाल कर ही मानेंगे तो ठीक है अगर यह ऐसा ही चाहते है तो मैं ऐसा ही करता हूँ और दिख देखने लगता हूँ इन लोगों को देखो क्या खरोगे तुम मुझे देख कर ओओ भाई निकला सिंक है नो कोई तो है लेकिन गयाज मैं इसको सही तरीके से देखनी पा रहा ओ भाई साब यह किस तरीके का बंदा है यह तो पुरा इंसान है फ्रेंगल बैर हमारी तरह है मैंने किसी के साथ गलत करा मैंने तेरे साथ कुछ गलत करा नहीं नहीं भाई कुछ गलत निकरा अरे फैंगल बैर मारो यार इसको मारो मैंने जब किसी के साथ गलत नहीं करा तो तुम लोग मिल करके मेरे साथ क्यों गलत कर रहे हो मैंने कभी नहीं करा किसी के साथ गलत ल ये गाड़ी से मेरी बहुत पुराना सम्मन्द है तो इस गाड़ी के बारे मैं तो मैं तुमसे बहुत तुमसे कुछ नहीं सुन पाऊंगा मुझे ये घर बहुत अच्छा लगा है इसलिए रात को मैं यहां आ गया तो तुम अब मुझे भेजना चाते हो हाँ भाई आप जाओ ना यहां से देखो मेर को ये घर प्यारा है इसलिए अब मैं यही रहूँगा उसके बदले में तुमें जो चाहिए मैं तुमें वो दूँगा उसके बदले में तुमें पैसा ही तो चाहिए जिससे तुम एक नया गयाज, एक बार, गोल्ड, और वेटी, यह पीटी के अंदर किया है, यह तो गयाज, पैसा है भाई, पैसा दिखने कितना सारा कैसे है यहाँ पर, भाई साब इतना सारा कैस, इसका मतलब गईज, यह कोई बूत नहीं है मतलब guys देखा जाए तो भूत है लेकिन भाई यह अच्छा भूत है यह अपना दोस्त है भाई जबी तो guys इसने भाई हमको कोई नुकसान नहीं पहुचाया और नुकसान पहुचाने के जिए guys इसने तो हमको काफी अमीर बना दिया देखना यहाँ पर कितना सारा गूल्ड है भाई मेरे पास easily भाई 100 करोड तो आने वाले हैं, सोचो भाई 100 करोड की मैं पूरी की पूरी बिल्डिंग पर्चेस कर सकता हूँ और उस पूरी बिल्डिंग में रह सकता हूँ, लेकिन अके ले तो भाई में रहा नहीं पाँगा, क्योंकि बिल्डिंग के अंदर गाईज बहुत सारे फ्लोर होते हैं, चलो गाईज अब एक काम करता हूँ, आज की आज ही गाईज सिंचेन को ले करके चलते हैं, और एक बड अपना जितना भी गोल्ड और पैसा हैं और जितनी भी सुपरकार हैं, वो चल करके अपने नए घर में भाई चाह करके रखता हूँ, और हाँ गाईज अगर आप लोगो नहीं पिता कि इस वीडियो को लाइक हो, इस चैनल को सब्सक्राइब कर दो, और चैनल को आपके पास निवर्सन पहुंच जाएगा, मिलते हैं आपको नेक्स वीडियो में दो गाईज, प्यारवाला, बाई!